Hey guys, good morning. I welcome you all to examshala. This is your educator Swatantra Gupta. मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे हैं और आपकी पढ़ाई वापस पटरी पे आ रही है। आज हम लोग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं एंड टॉपिक का नाम है present perfect tense. इस वीडियो को पूरा देखना और उसके पहले मैं आपको कुछ क्वेश्चन दूंगा। इन क्वेश्चंस को आप कमेंट सेक्शन में जरूर अटेम्प्ट करिए और अपना जो भी आज तक आपने सीखा है ना उस बेसिस पे बताइएगा और लॉजिक भी दीजिएगा कि ये सेंटेंस सही है या गलत है। दो सेंटेंस है, she has eaten her lunch and she has had her lunch. Okay, so comment section में मुझे बताइए क्या ये सही है क्या गलत है और जो भी आपको रीजन पता है। इसके अलावा मैं आपको दो क्वेश्चन और देता हूँ, इनको भी अटेम्प्ट करिए। I know मैंने अभी परफेक्ट नहीं पढ़ाया है, लेकिन मैं आपको उसे क्वेश्चन दे रहा हूँ अपनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से। इन दोनों क्वेश्चन में मुझे डिफरेंस बताओ, गलत है तो बताओ, सही है तो बताओ। और आगे आने वाले सेक्शन में मैं इनको बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। क्वेश्चन है where have you been and where you are. Okay, so attempt करिए इन क्वेश्चंस को, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं present perfect, लेकिन present perfect के पहले पिछला कुछ भी पढ़ा है तो उससे रिलेटेड एक दो बातें बताता हूँ जो थोड़ा सा लीक से हटके भी है। तो देखिए, काफी बार लोगों के दिमाग में कुछ फितूर चलता है फॉर्मल एंड इनफॉर्मल इंग्लिश को लेकर के, तो लोगों को श्योर नहीं होता वो क्या होता है। तो मैं दो मिनट में बता देता हूँ, फिर हम अपने टॉपिक पे आ जाएंगे। तो देखिए, फॉर्मल इंग्लिश क्या है? तो फॉर्मल इंग्लिश एक रिटन इंग्लिश को बोलते हैं, ठीक है, जो आप किताबों में न्यूज़पेपर में देखते हैं तो उसको हम फॉर्मल इंग्लिश की कैटेगरी में रखते हैं। वहीं इनफॉर्मल इंग्लिश जो होती है वो आपकी स्पोकन होती है, जो बोलचाल में यूज़ करी जाती है। जब फॉर्मल इंग्लिश की बात आती है तो इसमें हम कंप्लीट सेंटेंसेस को यूज़ करते हैं, बट वहीं इनफॉर्मल इंग्लिश में हम लोग फ्रेज, वर्ड्स, इनकम्प्लीट सेंटेंस को बात करते हैं। सच एज हम बोलते हैं ना, चल चलते हैं, क्या कर रहा है, ओके मिलता हूँ, देखेंगे, ऐसे बात करते हैं, ठीक है। ये आपकी स्पोकन इंग्लिश होती है। फिर इसी तरीके से जब फॉर्मल इंग्लिश की बात करते हैं तो ये ग्रामर ओरिएंटेड है और एक स्पेसिफिक मीनिंग देता है। लेकिन वहीं जब इनफॉर्मल इंग्लिश की बात करते हैं तो इसके नॉन ग्रामेटिकल यूज हैं और ये एम्बिगुअस मीनिंग देता है। एम्बिगुअस मतलब इसके दो मीनिंग हो सकते हैं, आपकी टोन के हिसाब से वो कुछ और भी जा सकता है मीनिंग। सच एज देखेंगे तो बोलने के तरीके से हो सकता है कि आप उस बात को इग्नोर कर रहे हो और हो सकता है उस बात पे आप सीरियस भी हो, ठीक है। तो ये एम्बिगुअस मीनिंग देता है। ये बात मैंने क्यों बताई? मैंने इसलिए बताई क्योंकि हम लोग इन सेक्शंस पे काम करते हैं, लेकिन अब बोलचाल में आता है या डेली पे आता है तो हम, हम लोग इनफॉर्मल इंग्लिश में होते हैं और इसकी वजह से हमें कंफ्यूजन बहुत ज़्यादा क्रिएट होता है। क्योंकि जब बात कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की आती है तो हमारे पास इनको बनाने के लिए कुछ ग्राउंड्स तैयार करने होते हैं। उसके लिए मैंने आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट तैयार किया है और कॉन्टिन्यूस तैयार किया। आज मैं परफेक्ट में बात करूंगा और आपके काफ़ी सारे doubts क्लियर होंगे एंड आपको कॉन्टेक्स्ट समझ में भी आएगा कि बात करी क्या जा रही है। मैंने आपके दो तीन मिनट लिए हैं, लेकिन ये छोटी छोटी बातें जब क्लियर होती हैं ना तो कॉन्फिडेंस इंक्रीज करता है। आपको भी पता है, जब आपने पिछले दो वीडियोस देखे मुझे काफ़ी सारे मैसेजेस आए हैं examshala पे कि मज़ा आ रही है सीखने में और हमारी कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रही हैं, बेसिकली जो doubts होते हैं।
तो वो सारी बातें थी। तो यहाँ तक बात हो गई। अब हम शुरू करते हैं वीडियो को, लेकिन वीडियो को जरूर शेयर करिए करिए अपने दोस्तों के साथ, लाइक जरूर कर दो क्योंकि आपके लाइक्स मोटिवेट करते हैं लगातार काम करने के लिए। तो सबसे पहले present perfect tense है क्या? तो देखिए ये होता है आपका रिसेंटली कंप्लीटेड एक्शन। अब जब बात रिसेंटली कंप्लीटेड एक्शन का होता है तो आप इसको कुछ ऐसे समझ सकते हैं, जो काम पास्ट से शुरू हुआ पास्ट में ही खत्म हो गया। बात फिर समझिएगा, पास्ट में शुरू हुआ पास्ट में ही खत्म हो गया, लेकिन उसकी कुछ जो वैल्यूएशन है ना वो अभी भी है। ऐसे सेंटेंसेस को हम लोग present perfect tense में रखते हैं। मैं इसको तीन कैटेगरी में डिवाइड करके रख रहा हूं और थोड़ा एग्जांपल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो एक होता है आपका कंप्लीट एक्शन, ठीक है, सच एज आप इसको ऐसे कह सकते हो कि चाय पी ली मैंने, मान लो मैंने चार बजे चाय मांगी थी, ओके, तो मैंने एक कप चाय पी ली। अब क्या हुआ कि थोड़ी देर बाद फिर चाय आ गई, तो अब मैंने फिर एक चाय पी ली, अब फिर चाय आ गई, तो आप क्या बोलोगे, नो मैं चाय पी चुका हूं। तो सर ये एक एक्शन अब ऐसा है जहां पे अब कुछ बाकी नहीं है, ठीक है, ये पूरी तरीके से हो चुका है। दूसरा होता है इफेक्ट कैन बी सीन और फेल्ट। मतलब मान लो आपने कोई सीन देखा है, कोई सी सीनरी देखी हो, कह रहे हे लुक, आप कहते हो आई हैव सीन इट, मुझे पता है, तो उसका जो इफेक्ट है वो अभी भी है। आप इसको ऐसे भी कह सकते हो कि बुक लिखी गई है, ठीक है, और अब अभी भी अब उसकी वैल्यूएशन है, उस सेंस में भी हम लोग बातें रखते हैं। इसको हम लोग नो स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट के केस में भी रख सकते हैं। अब जैसे लिखा मैंने कि mister Shashi Tharoor has written 19 books, तो अब इसमें क्या स्कोप है भाई, बुक पब्लिश हो गई चली गई, ठीक है। तो इस तरह की कैटेगरी से हम लोग present perfect को रखते हैं। लेकिन कहानी इसमें यहां तक नहीं है, मैं इसको और ज्यादा स्पेसिफिक करूंगा। देखिए जब तक इसकी डेफिनेशन क्लियर नहीं होती ना तब तक आपको कंफ्यूज करेगा, आपके सामने रख रहा है। और आप नोटिस करिए मैंने अभी तक इतने सारे वीडियोस में कभी भी एक स्लाइड में इतना कुछ नहीं लिखा, आज लिख रहा हूं, इसका कोई रीजन होगा और बहुत ध्यान से समझना। We use the present perfect to say that an action happened at an unspecified time before now. ठीक है, आज के पहले कभी हुआ है, ओके, कोई स्पेसिफिक नहीं है, हुआ है। The exact time is not important. इस कहानी को समझना, वो हो भी सकता है वो नहीं भी हो सकता, लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं है। Okay, you can not use the present perfect tense with specific time expression. देखिए यहां पे बात ना चार घंटे छह घंटे ऐसे तो हो सकती है, मैं उसको कॉन्टिन्यूस में भी लेके जा सकता हूं, लेकिन अगर बिल्कुल स्पेसिफिक हो जाए और आपके सामने कुछ ऐसे शब्द आते हैं such as yesterday, one year ago, last week, when I was a child, when I lived in Japan, at that moment, that day, one day, ऐसे शब्द आते हैं तो आप हमेशा उसे present perfect में ना रख के पास्ट इंडेफिनिट में रखिएगा। ये बात दिमाग में रखिए, बाकी तो मैं क्लैरिटी धीरे धीरे लाऊंगा ही। ओके, यहाँ पे आपको कुछ शब्द मिल सकते हैं, तो we can use the present perfect with unspecific expression such as ever, never, once, many times, several times, before, so far, already, yet. ठीक है, तो ये शब्द ध्यान रखिएगा, ऐसे शब्द आए तो आप present perfect में रखेंगे। फिलहाल रटना नहीं है, मैं इसको एक एक करके समझाऊंगा, अभी रख रहा हूं, ग्राउंड बना रहा हूं आपका। ओके, अब हम क्या सीखने वाले हैं, तो देखिए पहली चीज तो हम देखेंगे इसको यूज कैसे करते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमारे पास कुछ शब्द होते हैं। तो शब्द कैसे होते हैं, such as so far, up till now, by now, by this time, by this point of time, recently जैसे शब्द होंगे, और इन शब्दों से हम पहचानते हैं इनको। इसके अलावा मैं आपको present perfect and past indefinite का भी डिफरेंस बताऊंगा, तो बहुत ध्यान से इसको समझना क्योंकि ये बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग होता है। अब इसको हम समझते हैं यहाँ से। जब मैंने आपको Verb पढ़ाई थी तो मैंने आपको तीन फॉर्म बताई थी, बी, डू एंड हैव। तो बी को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके, प्रेजेंट इंडेफिनिट हमने डू को डिस्कस किया था। अब हम हैव को डिस्कस करेंगे। जब हम हैव को डिस्कस करते हैं तो इसकी तीन फॉर्म बनती है। तो फर्स्ट फॉर्म होती है आपकी हैव, सेकंड फॉर्म होती है हैड एंड थर्ड फॉर्म होती है हैड। Is my point clear? तो ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका पास्ट में चला जाएगा ये वाला पार्ट। बाकी कहानी को आगे देखना, अभी हमारी कहानी हैव से है तो हम हैव को समझते हैं। इसको ये कुछ इसका एक सूत्र है जिसे हम कहते हैं। तो आप इसको देखिए कैसा है, Subject है। Subject अगर आपका सिंगुलर है, देखिए मैं हर एक छोटी छोटी बात को कवर करता हूँ, काफी सारे लोगों को लगता है नहीं, और मैं एक बात सच बता रहा हूँ, मैंने हजारों लोगों को अभी तक पढ़ाया है और उनमें से ज्यादातर लोग अपना समय बचाने के लिए हमेशा छोटे छोटी चीजों के पीछे भागते हैं कि दस दिन में उनका tense खत्म हो जाए या दस दिन में उनकी ग्रामर खत्म हो जाए, पांच मिनट में उन्हें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आ जाए, और वो ऐसा करते करते दो चार पांच साल गवा देते हैं। आपको विश्वास नहीं होता, जो आपके साथ तैयारी कर रहे हैं ना उनसे पूछिए उन्होंने क्या गलती करी है सर, वो आपसे नजरें नहीं मिला पाएंगे। और ये गलती मतलब समझिएगा, आपको एक डेस्टिनेशन पे जाना है तो आप कार से भी जा सकते हैं, आप बाइक से भी जा सकते हैं, आप ट्रेन से भी जा सकते हैं, आपके ऊपर है। डेस्टिनेशन पे पहुंचने के बाद मैटर नहीं करता वहां पे कैसे पहुंचे। तो इसलिए कहने का मकसद मेरा यह है कि जब आप तैयारी करते हैं तो आप हर चीज पे फोकस करिए जहां आपकी कमी है, कि आपसे कोई नहीं पूछेगा आपने कैसे क्या किया था, समय बर्बाद किया था, कम किया था, ज्यादा पढ़ा था, नहीं, आप खुद सोचिए, आप खुद समझदार हैं। बात समझ आई? तो अगर Subject सिंगुलर है तो आप हैज यूज करेंगे, मतलब सिंगुलर Verb यूज करेंगे, और अगर प्लूरल है तो आप हैव को यूज करेंगे। इसके साथ आप Verb थर्ड फॉर्म को यूज करते हैं, और मैं भी पिछले वीडियो की कुछ बातें यहाँ पे डिस्कस करूंगा, बहुत ध्यान से समझना। एंड इसके बाद हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं। तो ये एक छोटी सी बात होती है, ठीक है। इनके लिए कुछ शब्द हैं, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी बहुत ही आसान तरीके से समझाया था, such as I have gone to school. तो आपको बता देता हूँ, जब मैंने आपको Pronoun पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि परफेक्ट में और आपका कॉन्टिन्यूअस में हम लोग आई के साथ एम और परफेक्ट के साथ हैव लेके चलते हैं, ठीक है। सो आई के साथ आप हमेशा हैव रखिएगा, बाकी verb third form. He she it, ठीक है, इसके साथ क्या रखा जाएगा, इसके साथ सिंगुलर फॉर्म रखी जाती है, ठीक है। तो he has verb third form gone to school, इसी तरह से she has gone to school. Pronoun से बताना जरूरी है, इसलिए समझ लो, एक मिनट लूंगा। Then we have gone to school, you have gone to school. अब ये क्या आपका प्लूरल है, Pronoun मैंने बहुत डिटेल में इसको समझा था। So we have gone to school. देखिए मैं ये बात मान के चल रहा हूँ कि आप लोग पिछले वीडियोस देख के बैठे, नहीं देख के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे के सारे क्वेश्चंस, सॉरी सॉरी सारे सारे के वीडियोस दिए गए हैं और आपका आई बटन में भी आपको लिंक मिलता है, वहां से जाकर के पिछले वीडियो जरूर देख लीजिए। ये मेरी रिकमेंडेशन है, अदरवाइज काफी कंफ्यूजन होता है। और इसी तरह से दे हम जब कलेक्टिवली बात करते हैं तो उसके साथ भी हम प्लूरल लेके जाते हैं। तो यहाँ तक तो चलो बच्चों वाली बातें थी, अब मुद्दे पे आते हैं। छोटे छोटे से एग्जाम्पल्स डिस्कस करूंगा, ध्यान से देखना। तो कुछ शब्द होते हैं जो रिसेंटली कंप्लीटेड हुए होते हैं, उनके लिए हम लगाते हैं, such as so far, up till now, by now, by this time, by this point of time, recently, ठीक है। एग्जाम्पल रखते हैं और अब इनको हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। ओके, आपके सामने एक छोटा सा क्वेश्चन है, Radhika finish three chapters by now, Kareena submitted the report so far, Keshav have completed the novel recently and she did not bring the book yet. Okay, इन चारों क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़िए और मुझे बताइए इसमें से कौन सा सही है, कौन सा गलत है। क्या मुझे यहाँ पे हैज हैव लगाना चाहिए, क्या मुझे नहीं लगाना चाहिए, इन बातों को समझिएगा। ओके, ध्यान से पढ़िए। चलिए अब हम इनको डिस्कस करते हैं और यहाँ से मैं कुछ बातें और भी बताऊंगा, बहुत ध्यान से समझना। देखिए जब मैं इस शब्द को देखता हूं बाय नाउ, तो इस बाय नाउ से मुझे एक बात समझ में आती है कि इसका रिलेशन अभी से है। इवेंट जरूर पास्ट में हुआ था, लेकिन वो पास्ट के इवेंट का रिलेशन अभी से है, और जब ये अभी से है तो इस बाय नाउ की वजह से मैं क्या करूंगा, राधिका के बाद मैं हैज लगाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, सिंगुलर है, ठीक है। मैंने देखिए स्पेसिफिक टाइम नहीं किया है, आप ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको पहले ही शब्द ये बताए थे। इसी तरीके से देखिए Kareena submitted the report so far, okay, Kareena submitted the report so far, इसकी वजह से भी यहाँ पे देखिए स्पेसिफिक टाइम नहीं हुआ और यहाँ मैं क्या करूंगा, हैज को लगाऊंगा। अगर यहाँ पे दो लोग होते तो डेफिनेटली यहाँ पे मैं हैव को यूज करता। कहानी को आगे बढ़ाते हैं और देखिए लिखा है Keshav have completed the novel recently, Keshav have completed the novel recently. तो जब रिसेंटली लगा है तो बिल्कुल सीधी सी बात है कि ये अभी के अभी आएगा। जब हम मूवी देखने की बात करते हैं तब भी हम ऐसे शब्दों को यूज करते हैं, ठीक है, I have watch this movie recently. ठीक है, तो यहाँ पे ये सेंटेंस पूरी तरीके से सही हो गया। अब इस सेंटेंस को देखिए, she did not bring the book yet. इस बात को समझिएगा, जब यहाँ पे यट लगा है तो यहाँ पे डिड सूटेबल नहीं होगा। अगेन स्पेसिफिक टाइम मेंशन होता है, किसकी वजह से, डिड नॉट की वजह से या पास्ट इंडेफिनिट की वजह से। तो यहाँ पे एक एरर बनी और मैं यहाँ पे क्या लगाऊंगा, हैज करूंगा। यहाँ तक बात समझ में आ गई, लेकिन अभी थोड़ा कहानी को ध्यान से समझना। कई बार आपने ऐसे सेंटेंसेस जरूर सुने होंगे जब आ, बोलते हैं she has already have her lunch. ठीक है, क्या ये सेंटेंस सही है? चलिए मैं इस सेंटेंस को डिस्कस करता हूं और मैं आपको पिछला जो क्वेश्चन दिया था उसको भी यहाँ पे क्लैरिफाई करूंगा। देखिए ध्यान से समझना, जब मैंने बात करी she has तो मुझे एक बात समझ में आ गई कि मैं present perfect में बात कर रहा हूं, और जब मैं present perfect में बात कर रहा हूं तो मैंने हैज को यूज किया, ठीक है, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है, और जब सिंगुलर सब्जेक्ट है तो मुझे इसके साथ Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है। तो जब मुझे Verb की थर्ड फॉर्म लगानी है, देखिए मैं पिछली वीडियो से भी कुछ बातें जोड़ूंगा। पिछले वीडियो में हमने बात करी थी हैव और हैविंग को लेकर के, तो मैंने एक यूज बताया था आपको हैविंग का, कि हैव का या हैविंग का यूज ईट, ड्रिंक और बेथ वगैरह में होता है। कुछ याद आ रहा है? पिछली वीडियो में मैंने ऐसे कोई बात करी थी। तो जब मैंने बात करी इसकी, तो यहाँ पे इस हैव का मतलब या तो ईट हो सकता है और या तो ड्रिंक हो सकता है, लेकिन जब इसने लंच किया है तो सीधी सी बात है कि वो ईट करेगा। जब ईट करेगा तो यहाँ पे मेरे पास या तो ईटन होना चाहिए था क्योंकि वह थर्ड फॉर्म थी और मैंने ईटन यूज नहीं किया। तो आप याद करिए मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले, बिल्कुल थोड़ी देर पहले एक स्लाइड दिखाई थी और मैंने बोला था हैव की थर्ड फॉर्म हैड होती है। याद आ रहा है कुछ? और जब हैव की थर्ड फॉर्म हैड होती है तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, शी हैज ऑलरेडी, हैव नहीं होगा, हैड होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे थर्ड फॉर्म होती है। तो ये मैंने आपको स्लाइड में क्वेश्चन दिया था, आप ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। सबसे पहले मैंने आपको दिया था वो क्वेश्चन था ये, she has eaten her lunch and she has had her lunch, actually both are right. Okay, क्यों? क्योंकि मुझे हैज के साथ थर्ड फॉर्म लगानी होती है तो ईट की थर्ड फॉर्म ईटन होती है, सेकंड फॉर्म एट होती है। बट इसी तरीके से जब मैं हैव की बात करता हूं तो हैव को हम लोग ईट ड्रिंक के सेंस में यूज करते हैं, ठीक है, तो उसकी भी थर्ड फॉर्म हैड होती है, तो यहाँ पे मैंने हैड लगाया। तो एक्चुअली ये जो हैज है ये आपका हेल्पिंग Verb है और आपका ये जो हैड बना Verb थर्ड फॉर्म लेकर के आपका यहाँ पे main Verb बनने का काम कर रहा है। आई होप ये लॉजिक क्लियर है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार आते हैं, लोगों को अजीब लगता है। Even she had had lunch her lunch भी हो सकता है। इस बात को बहुत ध्यान से रखिएगा क्योंकि चीजें आते हुए भी हम गलत करते हैं। कहानी अभी खत्म नहीं हुई, मैं आपसे कुछ और बातें डिस्कस करता हूँ, इनको ध्यान से समझने की कोशिश करना।
जब आपके सामने कुछ ऐसे शब्द आते हैं so far, up till now, by now, by this time, by this point of time and recently, जब ये शब्द आए तो याद रखिएगा इन शब्दों को आप हमेशा सेंटेंस के लास्ट में रखेंगे, at the end of the sentence. Okay, इस बात को समझना। बाकी इन बातों को डिटेल में मैं डिस्कस करूंगा Adverb में, उसका लॉजिक वहां देंगे, क्योंकि इससे ज्यादा मिक्स करने से चीजें कंफ्यूज ज्यादा करती हैं। तो कुछ चीजें आपको दिमाग में रखनी पड़ेंगी। जैसे मैंने Noun में कुछ बातें करी तो लोगों ने बोला सर ऐसा क्यों होता है, आप तो शायद रटा रहे हैं। देखो सर, धीरे धीरे चीजें क्लियर होती हैं। जब मैं आपके Adverb में आऊंगा, Preposition में आऊंगा तो रिलेट करूंगा। मैं पिछले वीडियो की बात रिलेट करी, मैंने जब कल कॉन्टिन्यूअस पढ़ाया तो मैंने आपको इंडेफिनेट से रिलेट किया। कल जब मैं आपको present perfect continuous पढ़ाऊंगा तो मैं आपको आज के वीडियो से भी कनेक्ट करूंगा और पिछले वीडियो से भी कनेक्ट करूंगा। तो इसी तरीके से एक लैंग्वेज सीखी जाती है। देखिए बात बुक की नहीं है, बुक में बहुत कुछ लिखा होता है, मैं नहीं कह रहा गलत लिखा होता है, सही लिखा होता है, लेकिन जब एक लैंग्वेज की बात होती है ना तो एक बैकग्राउंड तैयार कराना होता है, और उस जब वो बैकग्राउंड तैयार होता है तब आती है खेलने में मजा और तब आता है स्कोर। कहने नहीं चाहिए लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका स्कोर 25, 30 भी आया है रिसेंटली, 30 आउट ऑफ 30 भी है, 198 भी है, 190 भी है, 183 भी है, बहुत स्कोर आ रहे हैं लोगों के। क्यों? क्योंकि उन्होंने उस तरीके से काम किया जैसा मैंने उन्हें बोला, और जब रिजल्ट आ रहा है तो आपका भी आएगा। 35, 30, 40 मिनट ही तो लगते हैं ना, एक बार सीख लो। बात समझ आ गई। अब इसी तरीके से जब yet and as yet की बात करी जाती है तो ये भी हम इसे लास्ट में ही रखते हैं सेंटेंस के, लेकिन यहां पे ध्यान रखा जाता है कि जब ये शब्द आए तो हम वो सेंटेंस को नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट में देखें, वो सेंटेंस नेगेटिव हो। ओके, इसी तरीके से जब आपके पास जस्ट, ऑलरेडी जैसे वर्ड आए, ये शब्द आए, तो ये हम main verb के पहले रखते हैं। और अभी अभी मैंने आपको एक सेंटेंस दिया, देखिए she has already had her lunch. Okay, यहाँ पे हम लोगों को हैड करना था, हमने इसको डिस्कस किया था। बात समझ में आ गई। ये प्लेसमेंट ध्यान देना, क्योंकि जब सेंटेंस इंप्रूवमेंट करते हैं ना तो ऐसी गलतियां होती हैं हमसे, और हम इन गलतियों की वजह से मार्क्स लूज कर देते हैं। बहुत ध्यान से समझना इन बातों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। अब आपके सामने है Seema has qualified the exam and Seema has qualified the exam in 2014। मुझे बताओ इनमें से कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा सेंटेंस गलत है। Take your time please. I hope आपने पढ़ लिया है सेंटेंस को, समझने की कोशिश करते हैं। जब आप बोलते हैं Seema has qualified the exam, तो देखिए मैंने लैंग्वेज की बात करी तो बहुत बार ऐसा होता है कि शब्दों में कॉन्टेक्स्ट छुपा होता है। हम जब बात लिखते हैं तो वो कन्वर्सेशन के हिसाब से हमें समझ में आता है कि उसका रिलेशन प्रेजेंट से है या नहीं है। लोग कहते हैं नहीं आता, मैं बार बार कहता हूं आप शब्दों पे काम करिए। मैं जो आपको लिस्ट देता हूं उसको समझाता हूं, उन पे काम करिए, आपको धीरे धीरे सब कुछ क्लियर होगा।
अब पुरानी बातों को ही जोड़ूंगा और इस बात को समझने की कोशिश करना। जब मैं बोलता हूं Seema has qualified the exam in 2014, भाई साहब दिमाग लगाइए, अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात बताई आपसे कि एक स्पेसिफिक टाइम रखा जाए तो हम उसे पास्ट इंडेफिनिट में रखते हैं। मैं आपके सामने फिर से ला रहा हूं, मैं आपको कहीं भी बीच में नहीं छोड़ूंगा। आप देखिए, मैंने आपको ये स्लाइड दी थी और मैंने बोला था you can not use the present perfect with specific time expression such as yesterday, one year ago, last week, when I was a child, when I lived in Japan, at that moment. जब आपके पास ऐसे शब्द आए, स्पेसिफिक टाइम हो, तो आप कभी भी ऐसे सेंटेंसेस को कभी भी ध्यान देना किसमें नहीं रखते, परफेक्ट में नहीं रखते। तो यहाँ पे पहला वाला क्वेश्चन तो सही है, Seema has qualified the exam, क्योंकि इसका प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट हो सकता है। लेकिन जब मैं बिल्कुल स्पेसिफिक हो जाता हूं तो क्या होता है सर, स्पेसिफिक हो जाता हूं तो मेरे पास ये स्पेसिफिक टाइम होता है। अब ध्यान करो, मैंने आपको स्टार्टिंग में एक बात बोली थी, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल इंग्लिश, ये देखिए, और यहाँ पे मैंने बोला था फॉर्मल इंग्लिश में कंप्लीट सेंटेंस होता है, इनफॉर्मल इंग्लिश में कंप्लीट सेंटेंस नहीं होता, आपके पास फ्रेज वर्ड्स भी होते हैं। देखिए, बोलचाल की भाषा से रिटन इंग्लिश को कंपैरिजन में मत रखना, अदरवाइज आप हमेशा कंफ्यूज रहेंगे। जो आप बोलते हैं ना मैंने सुना है, मैंने देखा है, सर उसका रीजन ये है क्योंकि हमारे पास कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होती। आप रिटन इंग्लिश से उसको लेकर के चलिए, क्योंकि जब रिटन इंग्लिश की बात होती है तो वो कंप्लीट सेंटेंस लिखा होगा, ग्रामर ओरिएंटेड होगा और स्पेसिफिक मीनिंग होगी उसकी। लेकिन जब इनफॉर्मल इंग्लिश होती है तब हमारे दिमाग में फितूर चलता है कि सर ऐसा सुना था, ऐसा देखा था। सर शब्दों का खेल है, मैं बार बार बता रहा हूं। और यहाँ दोनों सेंटेंस ही आपके फॉर्मल इंग्लिश के हैं, लेकिन देखिए शब्द एक्स्ट्रा आए ना, और जब शब्द एक्स्ट्रा आए, कुछ वर्ड्स एक्स्ट्रा आए, तो इन्होंने क्या दिखाने की कोशिश करी, उन्होंने बताया कि भाई हम स्पेसिफिक टाइम पे चल रहे हैं, इसलिए इसको कहाँ पे रखना है, कहाँ पे रखना है सर बताओ, पास्ट इंडेफिनिट में रखना है। बोलचाल में नहीं दिखा जाता, तो बोलचाल से हम इसे कंपेयर नहीं कर सकते। मैं बार बार अपने शब्दों को रख रहा हूं, इसके लिए मैं कुछ और एग्जांपल दूंगा आपको, ध्यान से समझो। आपके सामने लिखा है Sanjeev has come here yesterday, ठीक है, and the British has ruled over India. बहुत ध्यान से समझना, आपकी डेली लाइफ का सेंटेंस है। आप घर पहुंचे अभी, ठीक है, आप घर पहुंचते हैं, मम्मी से पूछते हैं मम्मी भैया कहाँ हैं। ये एक एग्जाम्पल मैंने काफी बार क्लास में भी दिया है, भैया कहाँ है, तो मम्मी कहती है भैया आ चुका है, भैया आ चुका है। अगर देखिए तो इसका एक कॉन्टेक्स्ट निकलता है कि जब तुम अभी आए तो शायद तुमसे थोड़ी देर पहले भैया आया था और उसका एक रिलेशन बन रहा है प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में। ओके, अब आपने पूछा भैया कहाँ था, तो मम्मी ने बोला था भैया तो कल आ गया था। भैया कल कहाँ था, भैया तो कल आ गया था। सर देखिए जब मैंने कल की बात कर दी तो ये यस्टरडे वर्ड आया ना, और अभी अभी आपको लिस्ट दी मैंने, तो जब ऐसे शब्द आ जाएं तो आप अगेन उसे पास्ट इंडेफिनिट में लेके चले जाएंगे, क्योंकि आपका टाइम स्पेसिफिक हो रहा है।
फर्क है, स्पोकन इंग्लिश को रिटन इंग्लिश से कंफ्यूज मत करना, ठीक है। कोई भी बात बताऊंगा इधर उधर की नहीं करता, आप लोग जानते हैं इस बात को। आगे आते हैं, the British has ruled over India. अब कुछ लोग कहेंगे सर यहां तो टाइम दिया नहीं, फिर क्या करेंगे? दिमाग लगाओ मेरे भाई, आप इस बात को समझने की कोशिश करिए कि जब आपने बोला the British has ruled over India, तो एक छोटी सी बात बताओ, क्या ये सही है? दिमाग लगाइए। 1947 के पहले तक क्या थे? ब्रिटिश थे, ठीक है। अच्छा छोटी सी बात और, अगर आपका एक Adjective है और Adjective के पहले द आ जाता है तो हम उसको पूरा पीपल के रूप में ले लेते हैं, रीस के रूप में ले लेते हैं, ठीक है। So the British, the British people भी हो सकता है, वो छुपा हुआ है, ओके। चलो छोटी सी बात है, याद रखना, ऐसे बहुत सारे शब्द होते हैं। So the British has ruled over India, क्या ब्रिटिश अभी अभी गए हैं क्या? नहीं ना, 1947 में गए थे ना, पूरी तरीके से देश को छोड़ के। तो ये पास्ट इवेंट हुआ कि नहीं हुआ? और जब ये पास्ट इवेंट हुआ तो यहाँ पे हैज लगाने की जरूरत ही नहीं है। तो मतलब एक मीनिंग और आता है कि जरूरी नहीं है दिया जाए, लेकिन सर उस बात को आपको समझना पड़ेगा, और अगर आप नहीं समझेंगे तो फिर आप गलती कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आप चीजें रट रहे हैं। Is my point clear? रटना नहीं है, समझना है उस इवेंट को, क्योंकि ये तो क्लियर है ना, महात्मा गांधी 1915 में आए थे, ये तो बात क्लियर है ना। ऐसा तो फर्जीफिकेशन यहाँ नहीं है ना, नहीं अभी अभी आए थे दोबारा जिंदा कर दिया क्या? नहीं ना, क्लियर हो गई बात। आपका आरबीआई 1934 में फॉर्म किया गया था, यही तो बात हुई ना, ठीक है। अभी भी हिस्ट्री में चेक करना है, मैं बता रहा हूं ऐसा होता है। आगे आओ, कीवर्ड्स की बात कर लें, such as yesterday, day, specific date हो आपके पास, स्पेसिफिक ईयर हो, ओके, सच एज आपका बर्थडे हो जाए या बर्थडे ईयर हो जाए, आपका मंथ हो, ago, last night, last week जैसे शब्द आ जाए तो सीधे सीधे उसे पास्ट इंडेफिनिट में रख देना, अदरवाइज कंफ्यूजन हमेशा बना रहेगा। आई होप ये सोच मिल रही है। आगे आते हैं, अब देखिए आपके सामने फिर है Gandhi has come to India. अभी मैंने ब्रिटिश की बात करी है, मैं गांधी जी की बात कर रहा हूँ। Gandhi has come to India, please ये मत कमेंट करना गांधी जी लिख दो, मैं एक जनरल सा सेंटेंस लिख रहा हूँ, ओके। लोग बड़े ही ऑफेंसिव होते हैं, कुछ भी सोच लेते हैं। So Gandhi has come to India, क्या ये सेंटेंस सही है? भाई गांधी जी कब आए थे? एक कॉमन सेंस है, 1915 में आए थे, if I am not wrong, मेरी इतनी अच्छी जीएस नहीं है बट फिर भी 1915 में आए थे। और सर जब 1915 में गांधी जी आए थे तो वो पास्ट इवेंट हुआ कि नहीं, या एक हिस्टोरिकल इवेंट हुआ कि नहीं? तो ये बात अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि अगर हिस्टोरिकल इवेंट है और वहां पे समय नहीं भी दिया गया तो आप उसे पास्ट इंडेफिनिट में ही बनाएंगे, इसको याद रखिएगा, उसे Present Perfect में लेके मत जाना। वो स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था ना, मैं present perfect versus past indefinite करूंगा, उसका रीजन ये है। आई होप यहां तक बातें पूरी तरीके से क्लियर हैं। कहानी को थोड़ा सा और बढ़ाते हैं, कुछ और शब्दों पे काम करते हैं, और ये बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं। Event at a moment before, बिल्कुल वही बात बोली जो थोड़ी देर पहले हुआ हो, बिल्कुल थोड़ी देर पहले, समझना आप एक घंटे पहले आए, आप एक मिनट पहले आए, है तो वो पास्ट इवेंट, लेकिन उसका रिलेशन अभी भी है। तो कई बार लोगों को कंफ्यूजन होता है, सर देर तो कितनी देर है ना, दूर तो कितनी दूर, कितने दूर, कितने पास। नहीं सर, वो थोड़ी देर पहले भी हो सकता है, वो काफी देर पहले भी हो सकता है, उसका रिलेशन आपको समझना पड़ता है। Such as the bus has arrived a few minute before, तो हो सकता है बस अभी खड़ी है ना वहां पे, ओके। अगर अब बस नहीं है वहां पे, जा चुकी है, उसमें अब कोई इवेंट नहीं बचा है, तो ऑफकोर्स आप बोलेंगे द बस अराइव्ड हियर, तो फिर वहां से स्पेसिफिक कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऐसे में हैज अराइव्ड करते हो, अब बहुत ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे एक छोटा सा इवेंट आता है, where have you been and where are you. ये क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था। देखो जो रटने वाले मानुष होते हैं ना, मनुष्य, तो वो क्या करते हैं, उन्होंने रटा होता है बचपन में कि सर वो हैज हैव के साथ बीन आता है तो हमें वर्ब की आईएनजी फॉर्म होती है। अरे बदतमीज आदमी, ऐसे नहीं होता, ध्यान से समझो। देखिए सर, जब हम बोलते हैं वेयर हैव यू बीन, कहानी को थोड़ा अच्छे अंदाज में समझते हैं और उसके मुझे ले जाना पड़ेगा आपको रिकैप में कुछ 2000 साल पहले। जोक्स अपार्ट, ध्यान से समझो। मैंने आपको कुछ ऐसा पढ़ाया था और मैंने आपको बताया था subject has a verb third form plus object, okay. तो जब मैं अगर क्वेश्चनियर फॉर्म पे लेके जाता हूं तो मैं हैज हैव को उठा के पहले रखूंगा सब्जेक्ट के होगा, और फिर मैं सब्जेक्ट को रखूंगा तो सब्जेक्ट मेरा यहाँ पे आ जाएगा। लेकिन जो वर्ब थर्ड फॉर्म है वो तो आपकी इसके हिसाब से ही लगेगी ना, श्योर। चलिए अब मैं आपको और पीछे लेके जाता हूं जो मैंने आपको स्टार्टिंग के वीडियोस में समझाया था कि जब हम बी फॉर्म को डिस्कस कर रहे थे तो उसकी फर्स्ट फॉर्म क्या थी, is am are was were, is am are थी, सेकंड फॉर्म वॉज वर थी, और थर्ड फॉर्म क्या बताई थी मैंने, कुछ याद करो, कल बताया थी ये बात मैंने, और वो थी आपकी बीन, थर्ड फॉर्म बीन होती है ना, ठीक है। तो उस हिसाब से अब आपको क्लियर होंगी बातें, ठीक है। मैं इसलिए बोलता हूँ मेरे वीडियोस देखने से पहले पिछले वीडियोस देख के जरूर बैठो, अदरवाइज परेशान रहोगे। और अब इस इवेंट को समझने की कोशिश करना। जब आपसे कोई कहता है where have you been and where are you, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है, दोनों का मतलब एक नहीं होता। क्यों? यहाँ पे हैव के हिसाब से यहाँ पे वर्ब थर्ड फॉर्म लगी है, ये बात तो क्लियर हो गई होगी आपको अब तक बिल्कुल से बिल्कुल, ठीक है। चलिए अब कहानी को थोड़ा सा समझते हैं। एक छोटा सा इवेंट आपकी जिंदगी से प्रस्तुत करता हूं मैं स्वतंत्र गुप्ता आपके लिए। आप सवेरे निकले घर से, ठीक है, आपके पापा भी निकले घर से, पापा आ गए शाम के चार बजे और आप बच्चा उनका अभी तक नहीं आया, ओके। सात बज गए, आठ बज गए, पापा ने फोन किया, बेटा कहाँ पाए जा रहे हो?
इवेंट समझना, आप सवेरे पापा के साथ निकले थे नौ बजे, चार बज गए, सात बज गए और अभी तक नहीं आए। ओके, तो पापा ने क्या पूछा, कहाँ पाए जा रहे हो, मतलब आपकी पूरी की पूरी बात ड्यूरेशन पे आ रही है कि मैं इस दौरान था ही नहीं, और जब मैं इस दौरान था ही नहीं तो ऑफकोर्स उस ड्यूरेशन को लेकर के बात को कहा गया। तो इस केस में आप क्या करेंगे, आप बीन लगाएंगे। ओके, अब दूसरा केस है वेयर आर यू। सर जब वेयर आर यू बोला जाता है तो ये इवेंट पहले वाले इवेंट से जुड़ा नहीं होता। आप समझिएगा दूसरी कहानी। दूसरी कहानी है ये कि आप घर पे नहीं हैं, पापा के साथ आप निकले थे नहीं निकले थे वो एक अलग मैटर है, लेकिन अभी आपके दोस्त ने पूछा कहाँ भाई, कहाँ है, मिलना है मुझे तुझसे। पापा पूछ रहे बेटा कहाँ हो, घर आ जाओ। फर्क है ना। अगर कहा जा रहा है बेटा सवेरे से कहाँ हो और अभी कहाँ हो में फर्क है ना, यही डिफरेंस है यहाँ पे। जब आपसे बोला वेयर हैव यू बीन, तो मतलब आप सवेरे से ये एक पर्टिकुलर ड्यूरेशन से घर पे नहीं है, और वेयर आर यू का मतलब अभी, बिल्कुल अभी की बात करी जा रही है कि अभी कहाँ हो। और इस तरीके से बातें रखी जाती हैं, बट, अ, बेचारे हम लोगों को ये बातें समझ नहीं आती। क्यों? क्योंकि हमको रटाया गया है हैव के साथ बीन लगाओ, वो की आईएनजी फॉर्म लगाओ। अरे क्यों लगाओ? एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, वो मैं बोलता हूं M S Dhoni has been a great player, why I should use ING form? Sir third form की जरूरत भी है, एक्शन Verb की जरूरत भी है सेंटेंस में, और जब एक्शन Verb की जरूरत ही नहीं है सेंटेंस में तो मैं भाई आईएनजी फॉर्म क्यों लगाऊंगा? जरूरत को तो समझो। लेकिन नहीं, हम तो नहीं करेंगे ना, हमें तो बस वो दस मिनट दो मिनट वाले वीडियो देख के सीखना है। भगवान आपका भला करे। आगे देखते हैं। रिसेंटली के लिए मैंने आपको डिस्कस किया था, he has recently pass the MBA exam and she has arrived recently. ठीक है, तो ये बातें तो मैंने आपको बताया, एंड कुछ चीजें जो एक्सेप्शंस होते हैं उनको हम Adverb में बिल्कुल डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो याद रखना जब भी आपको रिसेंटली वगैरह दिख जाए तो हम कहाँ पे बात करते हैं, हम बात करते हैं आपके किसमें, present perfect में। इसी तरीके से ऑलरेडी की बात मैंने आपसे करी, ठीक है, he has already done his homework and you have already completed your work, तो ऑलरेडी वर्ड आता है तो आप इसके साथ present perfect लेकर के जाते हो। और ऐसे हमने बहुत सारे शब्दों को लिखने की और जानने की कोशिश करी। एक दो यूज और हैं, इन जनरल हम इन पे बातें कम करते हैं, लेकिन मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखिए टुडे, दिस ईयर, ऐसे अगर शब्द आते हैं तो थोड़ा सा इसको ध्यान देना। I have drunk four cup of tea today, मैं आज चार कप पी चुका हूँ। याद करो स्टार्टिंग में मैंने कप का चाय वाली कहानी सुनाई थी, तो उसका जो अभी का सेंस है ना, मतलब वो प्रेजेंट से देके चल रहा है ना, तो उस कॉन्टेक्स्ट में हम लोग उसके साथ present perfect लेके चलते हैं। Have you had a holiday this year, और देखिए मैंने इसके साथ हैड रखा, और यहाँ पे एंजॉय भी इसका मतलब हो सकता है, उसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, ठीक है, फन होने में भी हम इसको यूज करते हैं। तो दिस ईयर जैसे शब्द मिले तो भी आप क्या करोगे, स्पेसिफिक टाइम नहीं है, और जब स्पेसिफिक टाइम नहीं है तो सीधी सी बात निकल के आती है कि मैं present perfect में लेके जाऊंगा।
इसके बाद फॉर सिंस को तो वैसे देखो मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, तो यहाँ एक छोटा सा बस आइडिया ले लो। We have lived here for ten years and she has not visited us since June. अब इस कहानी को थोड़ा सा समझाऊंगा, ध्यान से समझ लेना। देखो जब तक एक्शन कंटिन्यूअस ना हो तो आईएनजी लगाने की जरूरत नहीं। आईएनजी लगाने का मतलब हो जाता है कि उस सेंटेंस में main verb की जरूरत है, और भाई जब main verb की जरूरत है तब आईएनजी लगाएंगे, मत, नहीं तो फिर लगाने की जरूरत है नहीं। अब यहां लिखा है we have lived here for ten years, ठीक है, we lived here in 1965, हम 1965 में रहते थे, तो सर वो 1965 स्पेसिफिक है ना, ये टेन इयर्स स्पेसिफिक है क्या? अब आज से जोड़ने मत बैठ जाना, नहीं तो फिर वो दिन महीने घंटे सब एक साथ कर लूंगा, तो वो तो हो नहीं सकता। ओके, तो उस केस में अगर स्पेसिफिक आ जाए तो आप क्या करोगे, क्या करोगे बताओ? स्पेसिफिक आ जाए तो पास्ट इंडेफिनिट में लेके चले जाना। चलो एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, ध्यान से समझना। लोग कहते हैं I know you, तो ऑफ कोर्स सही है, और कोई बोलता है मैं तुम्हें दो साल से जानता हूँ, तो लोग उसे ही बोलते हैं I know you for two years. Sir this is utter level wrong question answer. Okay, तो यहाँ पे क्या करना होता है, यहाँ पे हमें कहना होगा I have known you for two years. क्यों? क्योंकि अगेन सर वो दो साल पहले में भी मान लो एक 94 था और वो 96 पे अभी चल रहे हो, या 2018 था और अब 2020 पे चल रहे हो, तो इस केस पे जब बात आ जाती है ना तो फिर आप हैव लेकर के जाते हो। अदरवाइज वो एक हैबिट दिखाने की शुरू कर देगा कि हम इसे दो साल से जानते हैं जानते हैं, तो अजीब नॉनसेंस हो जाता है। ठीक है, ओके, तो मैंने आपको पास्ट भी बताया और इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट से भी जोड़ा, और उसके बाद she has not visited since June, तो ऑफ कोर्स तो सीधी बात है थर्ड फॉर्म यहाँ लग गई। आईएनजी लगाने की जरूरत है नहीं है, तो नहीं है तो हटाओ, गोली मारो, और जून से नहीं आए हो तो बस कहानी हो गई आपकी यहाँ से, मिले नहीं है। चलिए तो इसी के साथ मैं एक दो बातें और बता देता हूँ, उनको भी ध्यान से देख लो। I know video बड़ा हो रहा है बट जानना जरूरी है भाई, ये छोटी छोटी सी बातें ही तो परेशान करती हैं। अब जैसे यहाँ लिखा है first time, second time etcetera, so this is the first time, second time, third time. Adjective में बात मैंने आपको थोड़ी सी समझाई थी, बट भगवान करे आपने देखे होंगे नहीं पिछले वीडियो, तो मैं कुछ कह नहीं सकता। आ, समझ में आता है, लोग नहीं करते हैं और मत देखना, congratulation. So this is the first time, ध्यान देना जब भी आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड ऐसे मिले, ये एडजेक्टिव्स होते हैं, तो इसके साथ आप डेफिनेट आर्टिकल को यूज करते हो। Okay, so this is the first time that I have heard this song. तो जब भी आपको ये एक ऐसा फ्रेज दिख जाता है कहीं पे तो ध्यान देना आगे वाला पार्ट आप परफेक्ट में रखोगे। And this is the second time Ram has forgotten to give me a message, ठीक है, तो राम भूल चुका है। इसी तरीके से अगर आपको कभी दिस इज द बेस्ट और दिस इज द वर्स्ट, मतलब आपकर आपको सुपरलेटिव डिग्री पे लेके जा रहा है ओके, सुपरलेटिव डिग्री पे। तो इस कहानी को समझना, और ये स्पोकन इंग्लिश में बहुत ज्यादा यूज होता है। जब हम इसको करते हैं तो हम इसे क्या केस में रखेंगे, हम ऑफकोर्स इसको present perfect में ही रखेंगे। क्यों? क्योंकि उसका कॉन्टेक्स्ट हमेशा प्रेजेंट से ही जाएगा। आप कह रहे हो ना यार आज तक का बेस्ट खाना खाया है, तो मतलब अभी तक तुमने जो खाना खाया था उसमें से अभी का सबसे अच्छा खाना था। प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट बना कि नहीं बना, दिस इज द बेस्ट और दिस इज द वर्स्ट। अगर कभी भी आपको एक क्लॉज या फ्रेज ऐसा कभी मिल जाए तो ध्यान देना भाई, आगे वाला पार्ट आपका परफेक्ट में जाएगा, कभी भी नहीं जाएगा। कहानी क्यों जोड़ के देखो, क्या वो पास्ट का इवेंट दे रहा है? नहीं दे रहा ना, फर्क है ना। और जब फर्क है ना तो गलती यहाँ पे नहीं होनी चाहिए अब से। अब मैं रटा नहीं रहा, इतना समझा चुका हूं, उसी से जोड़ रहा हूं। अब यहां देखो, this is the only book I have written. तो भाई आपने किताब लिखी थी और मैंने आपको स्टार्टिंग में ये जोड़ने वाली कहानी बताई थी, जब वो बता दी complete action, no scope of improvement, तो ध्यान दो, किताब आज है ना, आप जिंदा हैं ना, और जब आप हैं तो क्या किस में रखोगे बताओ? सीधी सी बात है, present perfect में रखोगे। इसी तरीके से अगर आपको इट इज मिल जाए, it is two year since I have seen him, दो साल हो रहे हैं भाई उनके देखे हुए, अगर आप वो ऐड कर दो तो वो ही इज नो मोर। ओके, तो ध्यान देना। और इसी के साथ मैं खत्म करता हूं present perfect को। कल मैं present perfect continuous लेके आऊंगा। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करो और कमेंट जरूर किया करो, क्योंकि देखो अभी मैं बेस बना रहा हूं, मैं आपकी बहुत प्रैक्टिस कराऊंगा। मेरे पढ़ाने का तरीका कुछ ऐसा है कि जब तक वो ग्राउंड लेवल पे काम नहीं हो कोई फायदा नहीं होता सीखने का, इसलिए बेसिक्स कराए। मिलेंगे जरूर अगले वीडियो में। आपकी कोई डिमांड हो कमेंट सेक्शन में बताइए। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, वी आर ग्रोइंग। अगर आपकी हेल्प रही तो हम लोग बहुत आगे तक जाएंगे, हम साथ में कुछ कमाल करेंगे। Have a nice day.